नमस्कार, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल VASTU GURU में। आज का एपिसोड बहुत महत्वपूर्ण है। आज के एपिसोड में हम चर्चा करने जा रहे हैं आपके घर के, फैक्ट्री के, मॉल के, बिजनेस यूनिट, होटल या फार्म हाउस में Shauchalay Ki Sahi Disha और सही स्थान की। जी हाँ, शौचालय हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। यदि आपका शौचालय सही स्थान पर और सही दिशा में होगा तो आपको शुभ फल देगा। यदि यह सही स्थान और सही दिशा में नहीं होगा तो यह आपको शुभ फल नहीं देगा, बल्कि शारीरिक, मानसिक और आर्थिक समस्याएं पैदा करेगा। यदि आप इन सारी समस्याओं से बचना चाहते हैं तो अपने घर आदि का शौचालय सही स्थान और सही दिशा में लगवाएं। इस एपिसोड को अंत तक देखें, आपकी सारी शंकाओं का समाधान हो जाएगा। इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें एवं बेल आइकॉन जरूर दबाइए, जिससे आने वाले एपिसोड की जानकारी आपको मिलती रहे। यदि आप वास्तुशास्त्र से संबंधित किसी भी शंका का समाधान करना चाहते हैं तो आप दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपॉइंटमेंट लेकर सलाह ले सकते हैं। प्राचीन काल में हमारे घर के अंदर शौचालय का कोई स्थान नहीं होता था, परंतु आज के परिवेश में यह असंभव है। शौचालय हमारे घर के अंदर भी होना चाहिए और घर के गेस्ट रूम के पास भी होना चाहिए, परंतु इसका सही स्थान पर होना और सही दिशा में होना बहुत आवश्यक है। आज के एपिसोड में हम एक एक करके उन सारी दिशाओं के बारे में जानेंगे जिस दिशा में हमें शौचालय का निर्माण करना चाहिए, साथ ही इसका शुभ और अशुभ प्रभाव भी जानेंगे। आइए अब हम जानते हैं कि किस दिशा में शौचालय का निर्माण करवाएं जिससे वह हमें शुभ फल प्रदान करने वाला हो। पहली दिशा है दक्षिण। जी हाँ, दक्षिण के दिशा में आप शौचालय का निर्माण निसंकोच होकर के करवा सकते हैं। यह दिशा यम की दिशा मानी गई है और इस दिशा में शौचालय का निर्माण करवाना काफ़ी शुभ माना गया है। इसके अतिरिक्त दक्षिण पश्चिम और दक्षिण के बीच का क्षेत्र, जी हाँ, नैऋत्य कोण और दक्षिण के बीच के क्षेत्र में भी हम शौचालय का निर्माण करवा सकते हैं। यह भी अच्छी दिशा मानी गई है। इन दोनों दिशाओं में वास्तु देवता के घुटने और कोहनी के स्थान रहते हैं, जिससे हमारा शौचालय उस स्थान पर शुभ फल देगा।
शौचालय का निर्माण करवाने के लिए हम पश्चिम दिशा का भी प्रयोग कर सकते हैं। यदि हम चाहें तो पश्चिम दिशा में शौचालय का निर्माण करवा सकते हैं। यदि पश्चिम यानी कि वेस्ट में स्थान की कमी हो तो हम पश्चिम और नैऋत्य, जी हाँ, वेस्ट और साउथ वेस्ट के कॉर्नर के बीच के स्थान का भी चयन शौचालय बनवाने के लिए कर सकते हैं। यह भी काफ़ी शुभ फल देने वाला क्षेत्र होता है, क्योंकि वास्तुदेव का बायां कोहनी और बायां घुटना इसी क्षेत्र के आसपास में होता है। परंतु इसका चयन बहुत ही सावधानी से करना चाहिए। इन बताई गई दिशाओं के अतिरिक्त वास्तुशास्त्र के अनुसार शौचालय का निर्माण किसी भी दिशा में पूर्णतया वर्जित है। जी हाँ, इसके अतिरिक्त आप शौचालय का निर्माण किसी भी अन्य दिशा या किसी भी अन्य स्थान पर बिल्कुल न करवाएं। एक और महत्वपूर्ण बात का ध्यान अवश्य रखें कि शौचालय का साइफन या पॉट इस प्रकार से स्टेबल करवाएं कि शौच करते समय आपका मुख नॉर्थ यानी कि उत्तर या साउथ यानी कि दक्षिण दिशा की तरफ हो, ना कि यह पूर्व यानी कि ईस्ट या वेस्ट यानी कि पश्चिम दिशा की तरफ हो। कुल मिलाकर के कहने का मतलब यह है कि आपका फेस हमेशा शौच करते समय साउथ या नॉर्थ फेस होना चाहिए, ना कि ईस्ट या वेस्ट फेस। में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि किस दिशा में शौचालय का निर्माण भूल करके भी नहीं करवाना चाहिए। इन दिशाओं की संख्या पाँच है। इन पांचों दिशाओं की मैं विस्तृत चर्चा करूंगा और साथ ही इसके पड़ने वाले शुभ और अशुभ प्रभाव को भी मैं पूरी तरह से बतलाऊंगा, जिससे आपके मन में किसी प्रकार की शंका न रह जाए। आइए एक एक करके जानते हैं कि किस दिशा में और किस स्थान पर हमें शौचालय का निर्माण नहीं करवाना चाहिए। पहली दिशा है ईशान। जी हाँ, नॉर्थ और ईस्ट के कॉर्नर को हम ईशान क्षेत्र कहते हैं। ईशान का क्षेत्र भगवान का क्षेत्र होता है। यहाँ वास्तु देवता का सिर भी होता है। यहाँ पर पूजा घर या पूजा का स्थान बनवाना चाहिए, ना कि शौचालय। वास्तु देवता का सिर इसी स्थान पर होने के कारण सिर वाले स्थान को दूषित करने से घर में तरह-तरह की समस्याएं आती हैं, क्योंकि जब आप वास्तु देवता के सिर पर राहु को स्थापित करेंगे यानी कि गंदगी फैलाएंगे तो समस्याएं आएंगी ही। घर में कलेश, मुकदमेबाजी, मानसिक बीमारियां, गंभीर बीमारियां भी हो सकती हैं, क्योंकि ईशान क्षेत्र की सारी पॉजिटिव एनर्जी, सकारात्मक ऊर्जा समाप्त हो जाएगी और सिर्फ निगेटिव एनर्जी यानी कि नकारात्मक ऊर्जा आपके घर पर प्रभावी होगी, इसका कोई भी निदान नहीं है। यदि आपके घर या बिजनेस यूनिट में शौचालय इस स्थान पर है तो आप ध्यान दीजिएगा, आपके घर में इस प्रकार की समस्याएं अवश्य होंगी और इसका कोई निदान नहीं है। यदि ऐसा है तो आप अपने घर से इस स्थान से शौचालय तत्काल हटवा दीजिए। दूसरी दिशा है आग्नेय यानी कि साउथ और ईस्ट के कॉर्नर। जी हाँ, साउथ ईस्ट के कॉर्नर का स्थान अग्नि देवता का स्थान होता है। इसे दूषित करना और अग्नि के स्थान पर पानी गिराना दोनों ही वर्जित है। यदि आप आग्नेय क्षेत्र में शौचालय का निर्माण करवाते हैं तो यह पेट से संबंधित रोग का कारण बन जाता है। लीवर, किडनी से संबंधित बीमारी, कॉन्फिडेंस लेवल में कमी आती है, जिससे आपका विकास अवरुद्ध हो सकता है तथा यह आपको आर्थिक रूप से भी नुकसान पहुंचाता है। इसलिए आग्नेय दिशा में भी भूल करके शौचालय का निर्माण नहीं करवाना चाहिए। Shauchalay ke Nirman से बचने के लिए तीसरी दिशा है नैऋत्य यानी कि साउथ वेस्ट का कॉर्नर। हालांकि बहुत से वास्तुशास्त्री इस बात की सलाह देते हैं कि आप नैऋत्य क्षेत्र में शौचालय का निर्माण कर सकते हैं, परंतु मेरे अनुसार शौचालय का निर्माण नैऋत्य क्षेत्र में भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि मैंने यह पाया है कि वास्तु चक्र के 45 देवताओं में से एक पितृ का स्थान यह होता है एवं यह राहु का भी क्षेत्र होता है, परंतु इस दिशा में शौचालय का निर्माण कराने से राहु अत्यंत मजबूत हो जाता है। अतः इससे बचना चाहिए, क्योंकि इससे घर के सुख शांति में कमी, बीमारियों में वृद्धि होती है। देखा गया है कि इस स्थान पर शौचालय होने से घर में विवाह आदि में भी अड़चनें पैदा होती हैं। अतः इस दिशा में शौचालय का निर्माण करने से बचना चाहिए। जी हाँ, शौचालय का निर्माण नैऋत्य में नहीं करवाना चाहिए। चौथा स्थान है उत्तर यानी कि नॉर्थ। इस क्षेत्र के स्वामी कुबेर देवता होते हैं, जो कि धन के खजांची माने जाते हैं। इस पर शौचालय बना करके इसे दूषित नहीं करना चाहिए। इससे आपके पास धन का हमेशा अभाव बना रह सकता है, आपस में संबंध खराब हो सकते हैं। तो इस स्थान पर शौचालय का निर्माण नहीं करवाना चाहिए। और हाँ, इस स्थान पर किचन यानी कि रसोई घर का भी निर्माण नहीं कराना चाहिए। रसोई घर का निर्माण किस स्थान पर करवाएं, इसके लिए भी मैंने एक एपिसोड बना रखा है, उसे भी देख लें। पांचवा स्थान है नॉर्थ और ईशान के बीच का क्षेत्र, जी हाँ, उत्तर और नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर के बीच का क्षेत्र जो पूरब में आता है अथवा उत्तर में आता है, इस क्षेत्र में भी शौचालय का निर्माण नहीं करवाना चाहिए। यह स्थान वैद्य का स्थान होता है या मेडिसिन प्लेस भी हम इसको कह सकते हैं। इस स्थान पर भी शौचालय का निर्माण करने से हमें बचना चाहिए। साथ ही पूर्व दिशा में भी शौचालय का निर्माण नहीं करवाना चाहिए, क्योंकि पूर्व से सूर्य देवता घर में ऊर्जा का संचार करते हैं, यह उसमें बाधा पैदा करता है और साथ ही तरह-तरह की बीमारियां और परेशानी भी लाता है। कुल मिलाकर के घर के पूर्वी या उत्तरी क्षेत्र में शौचालय का निर्माण करने का मतलब है समस्याओं को आमंत्रण देना। अटैच्ड लैट्रिन बाथरूम यानी कि अटैच्ड वॉशरूम की हम विस्तार से चर्चा करने जा रहे हैं कि वास्तु के अनुसार अटैच्ड वॉशरूम में कौन सी वस्तु कहाँ पर स्थापित होनी चाहिए। एक एक करके आज मैं पूरी बात आपको बतलाऊंगा, इसे ध्यान से सुने और अपने अटैच्ड वॉशरूम का निर्माण बताई गई बातों को ध्यान में रखकर ही करवाएं। सबसे पहले हम बात करते हैं साइफन की, यानी कि शौच करने के पॉट की। वॉशरूम के अंदर इसे ऐसे स्थापित करना चाहिए कि यह दक्षिण यानी कि साउथ या पश्चिम यानी कि वेस्ट अथवा पश्चिम और नैऋत्य के बीच के क्षेत्र में यानी कि वेस्ट और साउथ वेस्ट के कॉर्नर के बीच के स्थान पर या दक्षिण और नैऋत्य के बीच में यानी कि साउथ और साउथ वेस्ट कॉर्नर के बीच का क्षेत्र हो। इसे बहुत ध्यान से समझिएगा। और पश्चिम और दक्षिण के बीच में साउथ वेस्ट के कॉर्नर को हमें छोड़ देना है तथा शौच करते समय आपका फेस उत्तर या दक्षिण दिशा की तरफ हो, यानी कि आपका फेस नॉर्थ या साउथ होना चाहिए। शौच करते समय आपका फेस गलती से भी पूर्व या पश्चिम दिशा यानी कि ईस्ट या वेस्ट दिशा की तरफ नहीं होना चाहिए। इसका बहुत खराब दुष्परिणाम बताया गया है। अतः अपने वॉशरूम में साइफन या शौच करने के पॉट का स्थान सही रखें, जिससे आपको अच्छे फल की प्राप्ति हो सके। अटैच्ड वॉशरूम में अब हम बात करते हैं टैप्स की, यानी कि टोटियों की। अटैच्ड वॉशरूम की टोटियां, शावर या टैप हमेशा पूर्व या उत्तर की दीवार पर लगवाएं। इस बात का विशेष ध्यान आपको रखना चाहिए। वॉशरूम के अंदर पानी का बहाव हमेशा ईस्ट यानी कि पूर्व नॉर्थ यानी कि उत्तर, ईशान यानी कि नॉर्थ ईस्ट साइड में ही होना चाहिए। यह बहाव भूल कर भी दक्षिण यानी कि साउथ, पश्चिम यानी कि वेस्ट या नैऋत्य यानी कि साउथ वेस्ट कॉर्नर या आग्नेय साउथ ईस्ट की दिशा में नहीं होना चाहिए। इस दिशा में पानी का बहाव होने से आपको आर्थिक और शारीरिक परेशानी आ सकती है। वॉशरूम में अच्छे वेंटिलेशन का होना बहुत आवश्यक है, क्योंकि दूषित हवा सही ढंग से बाहर जा सके इसका भी प्रबंध अवश्य होना चाहिए। वॉशरूम में प्राकृतिक प्रकाश की व्यवस्था सही ढंग से हो सके, इसके लिए आपके वॉशरूम की पूर्वी यानी कि ईस्ट, उत्तरी यानी कि नॉर्थ की दीवार का प्रयोग होना चाहिए। यह काफ़ी शुभ होता है। यदि आप एग्जॉस्ट फैन भी लगवाते हैं तो आप इस दिशा में रोशनदान के साथ एग्जॉस्ट फैन भी लगवा सकते हैं। अब हम बात करते हैं वॉश बेसिन की। जी हाँ, एक अटैच्ड वॉशरूम में वॉश बेसिन का होना अत्यंत आवश्यक है, परंतु इसका सही स्थान पर और सही दिशा में भी होना आवश्यक है। वॉश बेसिन पूर्व यानी कि ईस्ट या उत्तर यानी कि नॉर्थ की दीवारों पर लगवाएं ताकि उसका पानी भी उसी दिशा में बह सके। और साथ ही दर्पण यानी कि मिरर भी वॉश बेसिन से अटैच्ड हम लगवाते हैं तो उसको भी पूर्व या उत्तर की दीवार पर ही हमें लगवाना चाहिए। यह काफ़ी शुभ माना गया है। इसके अतिरिक्त किसी भी दिशा में मिरर का लगवाना अच्छा नहीं माना जाता है। इस बात का भी विशेष ध्यान रखें। यदि आप गीज़र का प्रयोग करते हैं तो गीज़र का भी सही स्थान पर होना आवश्यक है। कोशिश करें कि आपका गीज़र साउथ ईस्ट कॉर्नर यानी कि आग्नेय क्षेत्र या पूर्वी दीवार पर ही हो, जिससे यह भी आपको अच्छा फल दे। यदि हमारी बताई गई इन बातों को ध्यान में रख करके आप वॉशरूम का निर्माण करवाएंगे तो इसका अच्छा फल मिलेगा। आप शारीरिक, मानसिक और आर्थिक रूप से खुशहाल रहेंगे। यदि कोई समस्या आने वाली भी होगी तो वह टल सकती है। शौचालय इतना महत्वपूर्ण स्थान रखता है जितना कि किचन और बाकी वास्तु के अनुसार घर के निर्माण। आपको यह एपिसोड कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बतलाइएगा। यदि आप वास्तुशास्त्र से संबंधित किसी भी शंका का समाधान करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके आप अपनी शंका का समाधान कर सकते हैं। वास्तुशास्त्र अपनाएं, अपने जीवन को सुखी बनाएं। मिलते हैं अगले एपिसोड में नई जानकारी के साथ। देखते रहिए आपका अपना चैनल VASTU GURU। नमस्कार।